तूस्ट, सुवावत है आप सभी का टाइम ट्रेवल दुनिया के लिए सबसे रहसे में गुत्ती बनी होई है आज का सभी की मन में ये कोशन जुरू डूटता है क्या टाइम ट्रेवल संभव है? इसका जुआ बहाँ है क्योंकि महान विया गया गया, स्टैप्पेन होकी ने ये कहा था अगर हम मुनुस्य है, लाइट की स्पीड से ट्रेवल करेंगे तो हो सकता है, हम भविशे में जा सकते आज आम आपको इस वीडियो में टाइम ट्रेवल से जुड़ी एक घटना के पारे में बताने जा है तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो के लाज तक बने रही है टाइम ट्रेवल जिसमें लोग भूत काल से भविशे काल में जा सकते ये गुत्ती आज तक लोगों के लिए एक रहसमें विशे बनी है ऐसे में युनाइटिय स्टेट के महान विग्यारिक निकोला टेसला ने इसके लिए एक खास मशीन बनाई थी बताया चाते कि वे अच्छानक अपनी जंगल से गायब हो जाय करते थी उनकी इनी हरकोतों से लोग उन्हें मिस्टियस मैन भी कहते थी साल 1856 में पैदा हुए निकोला टेसला ने दुनिया के लिए कई एंवे इसकार किये जिसे लोगों को काफी फायदा मिला इसमें इलेक्ट्रिक आइटम से लेकर कई दूसरी जरूरते चीजें सामील है वे एक विज्ञानिक होने के साथ साथ सफल इलेक्ट्रिकल और फिजिकल इंजिनियर भी थे निकोला टेसला ने दावा किया था कि वे टाइम ट्रैवल में सफल होया उन्होंने अपनी अनोबव को साजा करने के लिए एक किताब भी लिखी थी और टेसला ने अपने इस सुनवर का परियोग 4 एक्टूबर 1943 में एक लड़ा को जहाज यूएस के एलडरिज पर किया था इस परियोग को फिलोडिस्प्या के डार्क पाइट पर किया गया था टेसला के साथ साथ इस काम में दूसरे विख्यानिकों ने मदद की बताए जाता है कि जहाज को गायब कर नाजियों को चमकाद देने की लिए जहाज के चारोत्रव 1000 वोल्ट के इलेक्ट्रो मेगनेटिक कोईल लगाए गए थी दिरी दिरे उस जहाज पर लगाए हुए जनरेक्ट के मदद से बिजली की वोल्टेज को बढ़ाई जाने लगी जैसे बिजली साड़े तीन मिलियन के पाहर पहुची तो एक हरे रंके रोशनी हुई और जहाज भूरी तरह से गायब हो चुग कुछ लोगों का कहना था कि जाज को बाद में वर्जिनिया में देखा गया जहाज में मुदो जादेतर प्रूम मेंबर्स की मौत हो चुगी थी जबकि जो लोग ठीक थे उनकी दिमागी हलत खराब होगी चुगी और माना जाता है कि ये सबी समय यातर करके लोटे हैं और जहाज में सफर करने वाले कुछ यात्रियों का दावा था कि जहाज साल 1953 में गायब हुआ था जबकि वे साल 1983 में पहुच गए थी तब दुनिया काफी डैवलोप हो गई थी टाइन ट्रावल के इसी गुत्ति को सुलचाने के लिए मश्चूर विज्ञानिंग अलबर्ट आइंस्टैन ने भी इसके लिए एक थ्योरी दी थी उन्होंने सन 1915 में ठेयोरी और रिलेक्टिविटी कि समय के एक गती के बीच सम्बंद को समझाय गया था निकोले टैसला ने भी एक दावा किया था कि उन्होंने एक समय में भूत बविशय और वरतमान को देखा है तो दोस्त आज कतोगे हमारा पूरा नीचे कमेंट करके बताई कि आप सभी को डाट ट्राइम ट्रैवल वीडियो कैसे लेगे अगर आपके वीडियो चिलेगी तो माइक कर देना और हां हमारी चैनल पर ने हो तो चलो सब्सकाइब करना मत पूर और ऐसी वीडियो को देखन